हालो दोस्तों वर्च्वास चैनल में आपका स्वागत हैं बैंकिंग सेक्टर में जो लोग जोग कर रहे हैं या जो एस्पिरेंट्स बैंकिंग सेक्टर की डिफरेंट एक्जाम्स की प्रिपेरेशन कर रहे हैं और जो बैंकिंग सेक्टर को जोइन करना चाता हैं उन सबी के म प्रेंट में एक आर्टिकल इस पे आया है वह उसी को अपसे मैं सेर करूंगा उससे पहले थोड़ा देख लें कि यह पेरिविजन क्या है जो रेगुलर दो तरह का पे रिविजन एक को अपका एंवल इंक्रीमेंट है वह आपके लगता रहता है प्लस जितना मेंगाई बढ़ती है तो वह डिय भी आपका बढ़ता रहता है बूत हो गया है कि रूटिन में जो आपका बढ़ना है देन एक हर पांच साल बाद में जो भी पे आपकी है उसको उसकी पूरी समिक्सा की जाती है और फिर उसमें एक enhancement दिया जाता है कि जो regular पे का जो increment पे में जो बढ़ोतरी हो रही थी वो sufficient नहीं और कुछ पे और बढ़ाई जाती है तो वो pay revision है तो यह अभी जो scheduled है यह 11th है दस पहले मिल चुके हैं ग्यारवाँ है फार पांच साल बाद मिलता है और यह due कब से है first November 2017 से 2017 से यह और इसमें dispute होने की वज़ा है कि banking sector की position financially बहुत अच्छी नहीं है इस वज़े से वो dispute है आई भी यह कुछ देना चाहरा है जो association unions जो है इंप्लोई की यूनियन हो ले ओफिसर्स की banking sector की वह कुछ दिफ्रेंट जैसे इनके negotiation चल रहे है पहले यह negotiation पर यह अटके वे थे आठ परसेंट पर आई भी लेकिन अब जो recent इनकी जो meeting होई है उसमें उन्होंने 10 परसेंट का offer दिया है और 10 लेकिन उसके अंदर जो main जो problem है जो यूनियन से हैं वो 10 परसेंट पर भी agree नहीं कर रही साथ ही एक जो बड़ा scale 3rd तक के officers को ही यह इसमें pay revision में include करना चारे लेकिन इससे पहले से लेके 7 तक की अमेशा होते रहे हैं तो इसके लिए protest कर रही थी union जो इनके officers की union है वो इसी के लिए कर रही थी अब आई बीए agree हो गया है 1st से लेके 5 तक कि 1st से 5 तक का जो 6 और 7 जिसमें आपके DGM GM और यह लोग आते हैं उसको बाहर रखना चारे है वो उनका जो increment है या उनकी pay है वो depend करनी चाहिए कि जो वहां का bank की position क्या है कितना वो bank के profit में है according ले आपको उनकी selling बढ़ा है लेकिन union जो है इनकी जो बड़ी union है banking sector के officers की वो इस पे भी नहीं मान रही है और वो चारी है कि up to 7 फेस्ट से 7 तक को इसमें लिया जाए और साथ ही जो 10% का offer है उस पे भी union agree नहीं कर रहे हैं तो अभी एक नया इसमें कुछ वो development हुआ है जो economic times में जिसका आया है वो ही मैं आपसे share करना चाहरा हूँ तो इसमें अगर आप देखें हैं तो economic times का वह आपका यह देखो आज का wage revision for bank officers and workmen may be done separately तो एक नया issue हुआ है कि इसमें दो तरह की unions हैं एक officers की है एक employees की है तो officers यह अप्टू fiscal six लिया जाएगा सेउंथ या फाइफ या थार्ड जो है उसे अफेक्ट हो रहे हैं सिर्फ officers जो दूसरे जो clerical staff या स्टाफ है उनकी union का यह उनके मन में आए कि जो चीज अमारे से पर्टें नहीं करती तो हम अमारा अलग से settlement कर लें उन देन यह करते रहेंगे अपना क्योंकि अगर एड़ नाइन्थ और टेंथ में यह जो देखो तो इसमें इन्होंने क्या दिया दा प्रोसेस ओब वेज निगोशेशन फॉप पब्लिस सेक्टर बैंक ओपी सर्सेंड वर्कमेन में बीड़न सेपरेटली अगें आप्टर वन अब ओफिसर्स की बड़ी यूनियन है वो इससे जो चर्चा है या टोक जो है इन टोक को बाइकट कर रही है और जो इम्प्लोईज की यूनियन है वो इसमें कंटिन्यू रखना चारी है कि जो भी सर्टें नेगोशेशन करके और फिर इसमें जहां भी फिक्स हो बट वो ल लिया जाए तो इसलिए अब इसमें ये मान के चलो कि इसमें और डिले की गुंजाइस हो गई है अलांगी साइद आज ये फैसला लेंगी इनकी यूनियन 13th March को ये फैसला लेंगी कि अपने अलग इन से अलग जाएं या इनके साथ ही रहें मिला और साथ ही यह आया है कि एक बाहना और है आई बीए के पास कि यह जो लग गया तो तीन मेने तक यह सेटल्मेंट को और भी इस बाहने से बिटा लेंगे आई बीए इस रेज़ ओफिसर्स प्रोटेस्टिंट प्रोवज तो लीव डिप्टी जनरल मनेजर यह तो वही जो मैंने बिगनिंग में चर्चा की है वह अप्टू फिप्थ इसकेल तक देना चाहरे हैं ग्रेट और यह यूनियन है यह अप्टू सेवन तक इसको रखना चाहरे हैं लेकिन एक यह देखो फूलोविंग इस इंपास दा फाइव वर्क्में उनियन लेट याल इंडिया बंक एंप्लोई असोचेशन आर कीन तो गो अहीड विद देगोसेशन अली फूर देर मेंबर्स अंडर दा इंडस्ट्रियल दिप्ट एक्ट वर्क्में इंक् बेंक्स के फाइनल डिसिजन विल बी टेकन वेडनस टे एट एट ए यूनिटेफ फॉर्म ओफ बैंक्स यूनियन मीटिंग ए आई बीए प्रेजिडेंट राजय नागर टोल्ड तो यह एक इंफॉर्मेशन निकल के आई है जो मैं आपसे सेर करना चाला था कि जो इन दोनो में दोनों यूनियन में डिफ्रेंसेज डवलप हुए हैं और जो अभी प्रिजेंट जो इनका ओफर है वो दस परसेंट है वो दस परसेंट में भी फैस से लेके यह इंप्लोईस तो है यह जो वरकर्स जो क्लेरिकल ग्रेड और सब्सक्राइब करना चाले और फिप से उप सब्सक्राइब करना चाले और यूनियन से इनके जो ओफिसर्स की है वह जा रहे ही कि फैस से लेके सेवन तक अब टू जीम इसमें कवर हो और साथ ही जो टेन परसेंट का ओफर है उससे से भी दोनों ही यूनियन सेटिस्पाइब नहीं है लेकिन अब इसमें जो कहां तक ल अलग से भी अपने टॉक्स जारी रख सकते हैं क्योंकि ओफिसर्स ने इन टॉक्स का बॉइकट कर दिया और जो इंप्लोई की यूनियन है वह इसको कंटिन्यू रखना चारी है हो सकता है कि पहले इंप्लोई का यह सेटल्मेंट होजे और देन ओफिसर्स और जब एक बार खबर थी जो मैं आपसे सेर करना चारा था तो आज के लिए बस इतना ही फिर कोई अच्छी खबर आएगी तो वो लेके फिर हाजिर होंगे that's all for today's session have a nice day